Hey everyone, this is Rupali and आप सभी का स्वागत है bed learners पर। तो आज के सेशन में ASSESSMENT FOR LEARNING से आपका जो UNIT 2 है क्वेश्चन एंड आंसर्स का हमारा चल रहा है। कल हमने दो क्वेश्चंस किए थे, आज है आपका question number 3 and question number 4 को हम डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट हैं दोनों ही, ध्यान से सुनिएगा कि आपकी UNIT 2 के अंदर किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं और कैसे पूछे जा सकते हैं आपके पेपर के लिए। तो अगर अभी तक आप लोगों ने एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है गूगल प्ले स्टोर से aspiring teachers की, तो जल्दी से जाकर आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड कीजिए यहाँ पर एप्लीकेशन, यहाँ पर aspiring teachers के नेम से है गूगल प्ले स्टोर पर, तो आप वहाँ जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और जो भी आपके M C Q P D Fs, P D Fs हैं और जो ये कंटेंट वाली हैं, ये भी आपको वहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएंगी। क्लियर? चलिए स्टार्ट करते हैं अपना जल्दी से क्वेश्चन। और जिन्हें भी, जिन्होंने भी अभी तक TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन नहीं किया है तो यहाँ पर आप लोगों का डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, वहाँ से आप लोग सभी लोग ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर? देखिए आपका आज का जो क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर 3, जिसके अंदर पूछा गया है write the advantages and disadvantages of using qualitative interviewing. तो यहाँ पर देखिए इंटरव्यू क्या होता है आप लोगों का, एक आपका असेसमेंट का टूल है। तो यहाँ पे जो इंटरव्यू है उसके आपको दोनों के क्वालिटेटिव इंटरव्यू के एडवांटेजेस भी बताने हैं और डिसएडवांटेजेस भी। क्लियर? तो आपके पेपर में ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि क्वालिटेटिव इंटरव्यू क्या होता है, उसकी डिसएडवांटेजेस क्या हैं। तो छोटा सा सेशन है, जल्दी से इसको कवर करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर एडवांटेजेस की। एडवांटेजेस क्या है उसकी यहाँ पर, तो ये अलाउ करता है पार्टिसिपेंट को कि वो डिस्क्राइब करे what is meaningful, meaningful और important to him और her using his own words. देखिए यहाँ पर कोई आप लोगों के ऊपर कोई यहाँ पर प्री डिटरमाइंड कैटेगरीज नहीं होती हैं कि आपको रिस्ट्रिक्ट कर दिया है कि आपको सिर्फ यही बातें बोलनी है, बल्कि आप यहाँ पर अपने वर्ड्स के अंदर अपने आप को डिस्क्राइब कर सकते हो कि आपने क्या किया है, आप क्या करना चाहते हो, आप क्या करते हो। तो ये सब बातें आप अपने ही वर्ड्स के अंदर बता सकते हो यहाँ पर, और पार्टिसिपेंट जो होता है वो यहाँ पर रिलैक्स और कैंडिड फील करता है। क्लियर? तो ये इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट था यहाँ पर कि जो क्वालिटेटिव इंटरव्यू होता है यहाँ पर आप अपने वर्ड्स के अंदर एक्सप्लेन करते हो, कोई ऐसा रिस्ट्रिक्ट नहीं किया जाता आप लोगों को कि आपको यही वर्ड्स बोलने हैं, और यहाँ पर पार्टिसिपेंट्स रिलैक्स्ड फील करते हैं। क्लियर हो गया? आगे बढ़ते हैं इसके क्वेश्चन पॉइंट 2 पर। तो उसके अंदर क्या बताया है और कि it provides high credibility and face validity. देखिए यहाँ पर आपको ये ज़्यादातर क्या देता है, विश्वसनीयता देता है, और यहाँ पर फेस वैलिडिटी देता है कि यहाँ पर कि आप लोगों ने यहाँ पर क्या करा कि एक यहाँ पर अपनी सेंसेस के थ्रू आपने जो भी आपने चाहा वो आपने इंटरव्यू दे दिया, तो यहाँ पर आप लोगों की एक फेस की वैलिडिटी बन गई कि यहाँ पर हम इस बच्चे से इसका इंटरव्यू ले चुके हैं और ये इसका स्कोर यहाँ पर कैसा है, क्या आप इसको जॉब पर रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए, इसका आकलन कैसा है, तो वो सभी लोग आप लोगों के फेस के अकॉर्डिंग यहाँ पर बता देते हैं। क्लियर हो गया। Next point three, it allows evaluator to probe for more details and ensure that participants are interpreting questions the way they are intended. तो यहाँ पर क्या करता है, जो इवेल्युएटर होते हैं आप लोगों की, आप लोगों से यहाँ पर ज़्यादातर जानकारी लेते हैं और उस जानकारी से क्या करते हैं, आपको आकलन करते हैं कि क्या ये बच्चा यहाँ पर बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल हमारी जॉब के लिए या फिर इस जिस भी चीज़ के लिए आपने इंटरव्यू लिया है उसके लिए उसका क्या मोटिव रहा है, तो वो चीज़ उसको यहाँ पर क्वेश्चंस के थ्रू उसकी जानकारी लेते हैं यहाँ पर। ठीक है, तो उसी से हम उसके भाषा में ही उसके निकलवाना चाहते हैं कि उसका क्या एम है, क्या उद्देश्य है, वो कितना और कैसे सोचता है, तो सभी चीज़ इससे आकलन कर ली जाती है। वो अपने ही प्रश्नों का उत्तर यहाँ पर व्याख्या में देता है और बिल्कुल भी यहाँ पर एक्सप्लेन करता है कि उसका कैसा है दिमाग यहाँ पर। क्लियर। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, इसकी और क्या एडवांटेजेस हैं यहाँ पर। Point four, interviewers have the flexibility to use their knowledge, expertise and interpersonal skills to explore interesting. देखिए, इंटरव्यूअर्स कौन होते हैं, जो इंटरव्यू लेते हैं, तो उनके पास ऐसी फ्लेक्सिबिलिटी होती है, नॉलेज होती है, अपनी नॉलेज का यूज़ कर कर, अपनी एक्सपर्टाइज का यूज़ कर कर, जिस भी फील्ड में वो एक्सपर्टाइज हैं यहाँ पर, और इंटरपर्सनल स्किल्स को यूज़ कर कर वो यहाँ पर बच्चे से सामने जिसका भी इंटरव्यू ले रहे हैं वो इतना इंटरेस्टिंगली बनाते हैं और यहाँ पर उसे क्वेश्चंस पुट अप करते हैं, तो जिससे कि उसका भी यहाँ पर इंटरेस्ट बना रहे जो इंटरव्यू दे रहा है, और उसका भी जो इंटरव्यू ले रहा है उसका भी इंटरेस्ट बना रहे यहाँ पर। क्लियर। नेक्स्ट देखेंगे अपना नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर। Some sometimes no existing standardized questionnaires or outcomes measures are available that are appropriate for what your program is trying to accomplish. देखिए, कई बार ऐसा होता है कि कभी-कभी आपके पास कोई भी स्टैंडर्डाइज क्वेश्चनर नहीं होता है। कि स्टैंडर्डाइज क्वेश्चनर क्या होता है, जो आपने पहले से ही सेट ऑफ क्वेश्चंस प्रिपेयर करे किए हुए हैं, और नॉन स्टैंडर्डाइज क्या हो जाएगा कि आप ऑन the spot खुद से इनफॉर्मल क्वेश्चंस पुट अप कर रहे हो। तो स्टैंडर्डाइज होता है कि कहीं बार ऐसे कि क्वेश्चंस आपने प्रिपेयर नहीं कर रखे होते हैं, तो उससे क्या होता है कि आप जो प्रोग्राम को अकम्प्लिश मतलब कि पूरा करना चाहते थे वो आप लोगों का नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों का स्टैंडर्डाइज क्वेश्चनर प्रिपेयर नहीं था। तो ये ऐसा हो जाता है, पर फिर भी वो कोशिश करते हैं कि यहाँ पर आप लोगों से जो इन्फॉर्मेशन वो लेना चाहते हैं वो उनको पूरी मिल जाए। ये तो थे इसके कुछ एडवांटेजेस। अब हम देखेंगे यहाँ पर उसके डिसएडवांटेजेस क्या-क्या हैं यहाँ पर, ठीक है।
देखिए, it may be experienced as more intrusive than quantitative approaches. Participants may say more than they intended to say and later regret having done so. देखिए कई बार आ-, होता है ऐसा, क्वांटिटेटिव क्या होता है कि यहाँ पे सिर्फ नंबर्स का खेल होता है, ठीक है। जैसे आपने कुछ पेपर्स टेस्ट वगैरह दिए, उसमें कैसे नंबर आए, तो यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर यहाँ इसका हो जाता है इंटरव्यू। बट क्वालिटेटिव क्या होता है, यहाँ पर आपको बोलना पड़ता है, अपने बारे में बताना पड़ता है। तो कई बार ऐसा होता है कि वो ज़्यादा एक्साइटमेंट में आकर इंटरव्यू, इंटरव्यू जो दे रहा होता है वो ऐसी बातें कुछ बोल देता है जो उसे नहीं बोलनी चाहिए और वो बाद में रिग्रेट करता है। तो ऐसे पॉइंट्स होते हैं, आपके साथ भी हुआ होगा कभी। नेक्स्ट है, it may be more reactive to personalities, moods and interpersonal dynamic between the interviewer and interviewee than methods such as survey. देखिए यहाँ पर क्या बोला गया है, ये जो जैसे आपका सर्वे लेते हैं, सर्वे में क्या होता है कि आप लोगों को एक क्वेश्चनर टाइप भर दिया जाता है और यहाँ पर उसको आपको फिल करके देना होता है। सर्वे में कुछ एक दो क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं बस, पर ये उससे बिल्कुल ही अलग होता है आपका इंटरव्यू। यहाँ पर ये रिएक्टिव होता है, ये कई बार आपकी बातें उस आपकी पर्सनालिटीज़ को रिफ्लेक्ट करती हैं, आपके मूड्स को, और एक इंटरव्यूअर जो इंटरव्यू ले रहा है और जो दे रहा है, दोनों के मूड्स को और इंटरपर्सनल डायनामिक्स को दोनों को ही अफेक्ट करती हैं। आपके बोलने का तरीका, आपका बैठने का तरीका, सब चीज़ उस पर इफेक्ट डालता है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, training interviewers and conducting interview can be expensive and time consuming. ये तो आपको पता है कि जो आपका इंटरव्यू होता है वो थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होता है। तो एक ही यहाँ पर एक जने पर यहाँ पर आपके 15 टू 20 मिनट्स, कई बार आधा घंटा भी लग जाता है आपका इंटरव्यू लेने में। तो ये कई बार एक्सपेंसिव बैठता है यहाँ पर, because qualitative interviewing requires considerable skills and experience. क्योंकि यहाँ पर जो qualitative इंटरव्यू होता है उसको कंडक्ट कराने के लिए यहाँ पर आपको स्किल्स की नीड होती है, ठीक है, और स्किल्स के साथ साथ आपको एक्सपीरियंस भी होना चाहिए कि आपने पहले लिए रखा हो, तो ये इम्पॉर्टेंट हो जाता है आपका, आपके लिए। क्लियर? आगे बढ़ेंगे। Analyzing and interpreting qualitative interview is much more time consuming than analyzing and interpreting quantitative interview. देखिए क्वांटिटेटिव इंटरव्यू क्या होता है, उसको एनालाइज करने में बहुत कम टाइम लगता है, बट जो आपका qualitative interview होता है जिसके अंदर आप यहाँ पे अपने बारे में पूरी डिटेल देते हो, बताते हो, हर एक चीज़ को वहाँ पे रिकॉग्नाइज किया जाता है, तो वो एक टाइम कंज्यूमिंग होता है। तो यहाँ पर हमने क्या पॉइंट पढ़े, टाइम कंज्यूमिंग होता है आप लोगों का, ये टाइम ज़्यादा लेता है, ठीक है। फिर उसके बाद ये एक्सपेंसिव भी हो जाता है क्योंकि इसके अंदर स्किल्स चाहिए होते हैं और एक्सपीरियंस चाहिए होता है यहाँ पर। नेक्स्ट पॉइंट है, it is more subjective than quantitative interview because the evaluator decides which quotes और स्पेसिफिक एग्जाम्पल्स टू रिपोर्ट। देखिए यहाँ पर क्या होता है, कई बार ये सब्जेक्टिव हो जाता है, आपके क्वांटिटेटिव इंटरव्यू से भी ज़्यादा सब्जेक्टिव हो जाता है। क्यों? क्योंकि जो आपको इवेल्युएट करता है, जो आपको आपका इंटरव्यू ले रहा है, वो कई बार ऐसे स्पेसिफिक एग्जाम्पल्स को कोट करने को बोलता है कि जो इसमें बहुत ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ता है, इतना आपके क्वांटिटेटिव में भी नहीं होता। तो ये आपका कई बार आपका सब्जेक्टिव भी मान लिया जाता है।
क्लियर हो गया ये पॉइंट आप लोगों को? तो ये थी इसके कुछ यहाँ पर हमने जो भी समझा अपना क्वालिटेटिव की कुछ एडवांटेजेस और यहाँ पर हमने डिसएडवांटेज समझा, ठीक है। यहाँ पर आप बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो इंटरव्यू दे रहा होता है वो रिलैक्स फील करता है, यहाँ पे कॉन्फिडेंट रहता है, यहाँ पर अपने बारे में पूरा, यहाँ पर अपने ओपिनियन को अपने बारे में पूरे अच्छे से डिटेल देता है, यहाँ पे सेल्फ डिटेल देता है अपने बारे में, सेल्फ के व्यूज़ बताता है अपने बारे में, ठीक है। तो ये आपके कुछ एडवांटेजेस हो गई। पर आपका अगर हम दूसरी तरफ डिसएडवांटेजेस देखें इसके, तो वो हमने क्या पढ़ी, ये टाइम कंज्यूमिंग हो गया, इट मीन्स कि ज़्यादा टाइम को कंज्यूम करता है ये यहाँ पर। उसके साथ साथ एक्सपेंसिव हो गया, इसके अंदर ज़्यादा खर्चा आता है। क्यों आता है? क्योंकि इसको जो कंडक्ट करते हैं, जो लेते हैं इंटरव्यू, वो यहाँ पर स्किल्स चाहिए होते हैं उनके लिए, उसके लिए यहाँ पर एक्सपीरियंस चाहिए होता है आप लोगों को। और ये कई बारी आप लोगों के लिए ये यहाँ पर सब्जेक्टिव मान लिया जाता है, जिसके अंदर आपको एक स्पेसिफिक एग्जाम्पल्स को कोट करने के लिए बोला जाता है। तो ये हमने पढ़ा अपने आज के सेशन में कि क्वालिटेटिव इंटरव्यू के क्या यहाँ पे विशेषताएं हैं और यहाँ पर क्या हानि है उसकी, लाभ और हानि हमने पढ़ा यहाँ पर। आई होप कि ये सेशन आप लोगों को क्लियर है। इसके आगे नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा आप लोगों का क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड्स का। आई होप कि आप वो सेशन भी ज़रूर अटेंड करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, क्लियर। तो ऐसे ही हम अपना यहाँ पर सीरीज़ को कंप्लीट करेंगे। आई होप कि आपको ये अच्छा लग रहा है। Thank you so much.